Hi everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सलाम, नमस्ते, Radhe Radhe। Thank you so much all of you for coming to this channel, to this video. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कीजिए। आज इस tarot कार्ड में हम जानने की कोशिश करेंगे आपके लव लाइफ में क्या बदलाव आएगा, क्या चेंज आएगा आने वाले कुछ दिनों में। देखने की कोशिश करेंगे। एनर्जी ज़रूर आपके साथ कनेक्ट होगी जब आप universe के साथ कनेक्टेड रहते हैं, मेडिटेशन करते हैं और इस रीडिंग के ऊपर विश्वास रखते हैं, तो ये ज़रूर आपके साथ होगा। आपको पॉजिटिव रहना है, ऐसा नहीं है ना किसी के लिए हो सकता है कि बहुत जल्दी हो जाता है, चेंजेस आ जाते हैं किसी की ज़िंदगी में, थोड़े से लेट हो जाता है, लेकिन होता है ज़रूर, बदलाव ज़रूर आता है। ये रीडिंग आप अपने बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड के लिए देख सकते हैं या फिर अपने हस्बैंड या वाइफ, चाहे किसी भी रिश्ते में आप हो सकते हैं, किसी भी टाइप का रिश्ता, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, सभी राशि वालों के लिए रीडिंग है और टाइमलेस भी है, यानी कि जब ये देखेंगे आपकी सिचुएशन के साथ जरूर मैच करेगा, आपको गाइडेंस मिलेगा, आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फील होगा। ऐसी वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अभी आप कार्ड शफल करते वक्त प्लीज़ अपने पार्टनर को ज़रूर याद कीजिए और जो भी मैच होता है, जो भी आपको लगता है कि आपका सिचुएशन है वही लीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए। और आप पर्सनल रीडिंग भी बुक कर सकते हैं, मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर है, जहां पर सिर्फ आपको व्हाट्सएप करना है, प्लीज़ कॉल्स मत कीजिए। angels मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूअर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन, उनके पार्टनर के क्या है current feelings. angels मुझे प्लीज हेल्प कीजिए, angels एंड universe मुझे प्लीज गाइड करें, आर्कएंजल माइकल मुझे प्लीज हेल्प करें, मुझे बताएं मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की आज क्या है सोच। यहाँ पर जो कार्ड गिरा है वो है टेम्परेंस का कार्ड, एक पॉजिटिव कार्ड, और ये कहने की कोशिश कर रहा है कि बदलाव आपके रिश्ते में आ रहा है, आपके पार्टनर के सोच में बदलाव आ रहा है, इनके डिसीजन में बदलाव आ रहा है। ओवरऑल आपकी जिंदगी बदलेगी, आपकी किस्मत बदलेगी, वक्त बदलेगा और आप वो देखेंगे खुद कि मैंने जो भी तपस्या की है, मैंने जो भी उपवास रखे, मैंने जो व्रत किया या मैंने जो भी रेमेडीज किए हैं, मैंने क्रिस्टल किया, मैंने tarot कार्ड रीडिंग्स लिया, जो जो मेहनत आपने की है उसका अभी आप अंजाम देखेंगे जो कि पॉजिटिव होगा।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ब्लेसिंग्स, angels की ब्लेसिंग्स आपको रिसीव होने वाली है। आपको जरूर क्लेम करना चाहिए 14 नंबर को, क्योंकि एक तो पॉजिटिव कार्ड है और ये बैलेंस लाएगा आपकी जिंदगी में। जो भी खराब वक्त है आपकी जिंदगी में चल रहा है, आपको लगता है ना कि कुछ भी सही नहीं, या आपको लगता था कि सब कुछ खत्म, जैसे कि अभी कुछ बचा ही नहीं, ऐसा वक्त आपने देखा है आपकी जिंदगी में, ये कार्ड कहता है। लेकिन अभी angels की ब्लेसिंग, universe की ब्लेसिंग्स आपके ऊपर, आपकी जिंदगी में आ रही है और ये आपकी जिंदगी को बदलना चाहती है। आप देखेंगे ढेर सारी खुशियां आपकी जिंदगी में आएंगी। जो जो सपने आपके टूट गए, जो जो अरमान आपके टूट चुके थे, आपको लगा था कि ये कभी होगा ही नहीं, रिश्ता टूटा था या फैमिली के साथ रिश्ता खराब था, दोस्तों के साथ झगड़े हो रहे थे, या फिर जॉब के यहाँ पर आपका जैसे कि मन नहीं लग रहा था, प्रमोशन नहीं मिल रहा था, रोज का टेंशन, कुछ ना कुछ शुरू था, एक प्रॉब्लम खत्म दूसरी प्रॉब्लम शुरू, और ऊपर से आपके पार्टनर आपका साथ नहीं दे रहे थे, वो भी आपको इग्नोर कर रहे थे। तो ये सब कुछ प्रॉब्लम्स जो है वो खत्म होने वाली है और एक बहुत ही ब्यूटीफुल टाइम आपकी जिंदगी में शुरू होने वाला है। 14 नंबर को जरूर क्लेम कीजिएगा। नेक्स्ट है 6 ऑफ कप्स। देख सकते हैं ब्यूटीफुल कार्ड है। कोई लौट कर आ रहा है आपकी जिंदगी में जिससे आप प्यार करते हैं, जिससे आप मोहब्बत करते हैं, जिनके लिए आपके दिल में फीलिंग्स है, ऐसा कोई इंसान लौट कर आपकी जिंदगी में आ रहा है। ढेर सारी खुशियां। मैंने कहा ना कि दोनों कार्ड्स आप देखेंगे, दोनों पॉजिटिव कार्ड्स इस रीडिंग के स्टार्टिंग में आए हैं और ये कहना चाहते हैं कि universe आपके साथ है, universe ने आपका साथ नहीं छोड़ा है। कभी कभी हम भगवान को भूल जाते हैं, लेकिन भगवान अपने बच्चों को कभी नहीं भूलते हैं। तो आज नहीं तो कल आपकी दुआ कबूल हो रही है। देर हुआ है, जैसे कहते हैं ना कि भगवान के घर में देर है लेकिन अंधेर नहीं। तो यही मुझे यहाँ पर नजर आता है कि एक वक्त जो आपने वेट किया, आपने इंतजार किया कि मेरे पार्टनर लौट कर मेरी जिंदगी में आएंगे, वापस आएंगे, मुझे पहला जैसा प्यार करेंगे, मेरा साथ देंगे, जो कस्में खाए, वादे किए वो उसे निभाएंगे। ये जो आपका जो एक स्ट्रॉन्ग इंट्यूशन पावर था कि मेरे को मेरा प्यार हासिल होगा क्योंकि मेरा प्यार सच्चा है, तो उसके ऊपर आपने जो विश्वास रखा तो वही हो रहा है। ये पर्सन मुझे ऐसा लगता है जल्द से जल्द लौट कर आएंगे। किसी के लिए 6 दिन में कॉल मैसेजेस, तो किसी के लिए 6 से 14 दिन के अंदर कॉल मैसेजेस आ सकते हैं, बातचीत हो सकती है, एक दूसरे का हाल आपको पता चलेगा कि आपके पार्टनर किस हाल में है, कैसे सिचुएशन में है, और वो भी जानना चाहते हैं कि आपके ऊपर क्या बीत रही है। मुझे लगता है ना कि no contact सिचुएशन आप दोनों को बहुत ही ज्यादा करीब लेकर आएगा और बेहतर तरीके से इस रिश्ते की शुरुआत आप फिर से करना चाहेंगे। बहुत ही ब्यूटीफुल टाइम सच में आपकी जिंदगी में आ रहा है जो कि आप मिस कर रहे थे। आप इसलिए मिस कर रहे थे क्योंकि आप पार्टनर को मिस कर रहे थे।
उनका जो साथ या सपोर्ट वो चाहिए आपको जिंदगी भर, और आपने वेट किया और अभी मुझे लगता है कि वो वेट आपका खत्म हो रहा है, अच्छा वक्त आपकी जिंदगी में आ रहा है। देखिए यहाँ पर जैसे आपकी एनर्जी कनेक्ट होती है ना, जैसे कि आपने विश्वास रखा कि पार्टनर लौट कर आएंगे, आप देख सकते हैं कि मूवमेंट बहुत फास्ट है, बहुत तेजी से वक्त बदल रहा है आपकी जिंदगी में। और जो सारी आपके सपने, सारे सपने या सारी ख्वाहिशें जो आपकी अधूरे रह गए, विशेस इनकम्प्लीट रह गई थी, वो पूरी हो रही है अभी। एट ऑफ वॉन्ड्स, जो कि मुझे बहुत ही फेवरेट, ये कार्ड मुझे हमेशा ये कहता है ना कि आपको किसी का कॉल आने वाला है, आपको किसी का मैसेज आने वाला है, कोई आपको मिलने को आने वाला है, कोई आपको याद कर रहा है, कोई ट्रैवल करके आपको सरप्राइज देने की कोशिश करेगा। बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है और ब्यूटीफुल एनर्जी है, फायर साइन है। और जब आग, आपको पता है ना आग कितनी तेजी से फैल जाती है, तो ये मोमेंट बहुत तेज है। अचानक अनएक्सपेक्टेड इस पर्सन से बातचीत होना 100% हो जाएगा, या इस पर्सन को मिलना अचानक हो जाएगा। आपका पार्टनर आएंगे आपकी तरफ या आप जाएंगे उनकी तरफ, और ये आपका माइंड, सब कुछ ये माइंड गेम है। आप सोचिए कि जो आप सोचते हैं ना वो आप पाते हैं। तो आप जब सोचते हैं कि पार्टनर मेरी तरफ आ रहे हैं तो उनका एक्शन वही होने लगेगा। यहाँ पर मुझे ये फील होता है कि बहुत तेजी से बदलाव आपकी जिंदगी में, एक चेंज आ रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन आ रहा है और ये पॉजिटिव हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर तीनों कार्ड्स पॉजिटिव। पहले कार्ड्स जब पॉजिटिव आते हैं ना तो आपको thank you universe अभी कहना चाहिए, thank you universe, thank you universe, क्योंकि ये वक्त बदलने वाला है आपकी जिंदगी में। जो बुरा वक्त था उसमें से आपको universe निकाल कर खुशियां देने की कोशिश कर रहा है। और ये बहुत कम बार रीडिंग में होता है कि कंटिन्यूसली पॉजिटिव कार्ड्स आना। यहाँ पर बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी आ चुकी है। देखिए यहाँ पर और भी ब्यूटीफुल एनर्जी, the world, यानी कि कंप्लीशन। पर्सन को कमी महसूस हो रही है आपकी, इस पर्सन को कहीं ना कहीं आपके साथ उनको रीयूनियन करना है, आपके साथ आगे बढ़ना है, आपके साथ जिंदगी का सफर ये कंप्लीट करना है। जैसे कि हम रनिंग रेस में जाते हैं ना, हम बीच में नहीं रुकते हैं, फिनिश लाइन तक पहुंचते हैं कि नहीं, तो वैसा ही होने वाला है। मतलब इनको जिंदगी का सफर, जब तक आप जिंदा हो, जब तक वो जिंदा है, एक दूसरे के साथ आपको जीना है। बस यही तमन्ना मुझे दिखाई देती है आपकी, आपके पार्टनर की, कि कंप्लीशन चाहते हैं। जब तक आपसे रियूनियन नहीं होता ना, जैसे कि वो भी उदास, आप भी उदास, आप यहाँ पर फ्रस्ट्रेटेड, एंग्शियस, जैसे कि बहुत ज्यादा सोचना, ओवर थिंकिंग, तो सेम इश्यूज उनको भी फेस हो रहे हैं।
तो दोनों की एनर्जी जब कनेक्ट हो जाएगी तो पॉजिटिव वाइब्स क्रिएट होगी, हैप्पीनेस आएगा एक दूसरे के साथ, क्योंकि एक दूसरे के लिए बने हो आप लोग, इसलिए तो यहाँ पर आप मिले हैं। ऐसे ही टाइम पास के लिए नहीं मिले हैं। टाइम पास के लिए मिले होते ना तो आप इस रीडिंग तक नहीं पहुंचते। आप उदास हैं, आप सैड हैं, आप जानना चाहते हैं अपने पार्टनर के बारे में, इसलिए इस वीडियो तक पहुंचे हैं। आपको universe लेकर आया ये वीडियो आपके सामने, आपके स्क्रीन के ऊपर। Thank you so much for coming. तो ये मुझे यहाँ पर ये लगता है ना कि 21 नंबर, 14 नंबर बहुत ही पॉजिटिव और ज़्यादा पावरफुल कार्ड्स हैं, क्योंकि मेजर अरकाना है तो इनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है और ये कंप्लीशन होकर रहेगा। यहाँ पर मुझे लगता है कि दोनों एक दूसरे से मिलेंगे, इस रिश्ते को जैसे कि फिर से शुरू करके आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। किसी की शादी होते हुए नजर आती है यहाँ पर। एक्वेरियस कुंभ राशि, उसके बाद स्कॉर्पियो मेष राशि है, यहाँ पर लीवो यानी सिंह राशि और एरीज मेष राशि। ये चार मेजर राशियां हैं जो कि लकी है, आपकी है, आपके पार्टनर की है और सभी राशि वालों के लिए भी एनर्जी है। लेकिन चार राशियां हैं जो कि मेजर आते हैं ये कार्ड्स में। तो वर्ल्ड यानी कि रीयूनियन करना चाहते हैं आपके पार्टनर, उनकी फीलिंग्स में ही है कि अभी मुझे जाना है। आज वो ये सोच रहे हैं कि अभी मुझे जाना ही है, आपसे उनको मिलना ही है, आपसे उनको बात करनी ही है। भले आप मना करते, आप कहेंगे कि नहीं बहुत टाइम है मुझे नहीं बात करना, तो भी वो आपको कन्विंस करेंगे, आपको सॉरी कह सकते हैं, आपके लिए सरप्राइज प्लान कर सकते हैं ताकि आप मान जाओ। उनकी ऐसी फीलिंग्स है कि किसी भी हाल में आपको मनवाने की कोशिश करेंगे और अपना बनाने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट का सेवन ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि बहुत ज़्यादा इंतज़ार हो गया और ये इंतज़ार अभी बर्दाश्त नहीं होता आपके पर्सन का, क्योंकि दूरी आप 1 महीना 2 महीना, यहाँ पर ऐसा लगता है 7 महीना किसी के लिए 14 महीने हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम। सेवन ऑफ पेंटिकल्स यानी कि आप बहुत ज़्यादा वक्त लगाया है पर्सन ने आपसे, जैसे कि no contact देकर बहुत टाइम लगाया, वापस आने में बहुत टाइम, और आप इंतज़ार करते रहे। ऐसा नहीं है ना कि आपने साथ छोड़ दिया या आपने उम्मीद छोड़ दी कि इस पर्सन से फिर मिलेंगे नहीं मिलेंगे, नहीं, आपको ये लगता रहा, आपका दिल ये कहता रहा कि पर्सन से आप ज़रूर मिलेंगे, क्योंकि पर्सन आपको नहीं भुला सकते। ऐसा कुछ किया है आपने, उनकी ज़िंदगी में इतना असर है आपका कि आपको भुलाना या फिर आपकी यादें मिटाना impossible, that is not at all possible for this person, your partner. तो ये पार्टनर मुझे लगता है कि बहुत मायूस है, बहुत ज़्यादा नाराज़ है, सैड एनर्जी में है कि कुछ भी ठीक नहीं हो रहा है। जब से आपका साथ छोड़ा है कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, उनकी ज़िंदगी में कुछ भी पॉजिटिव नहीं हो रहा है। क्योंकि हो सकता है कि आपके एनर्जी से जब वो कनेक्ट होते हैं या फिर आपके ऑरा में वो रहते हैं तो वो एक लक फैक्टर हो सकता है उनके लिए। आप एक लकी चार्म हो सकते हैं उनके लिए कि आप जब हो तो बहुत चीज़ें उनकी अच्छी हो जाती हैं, पॉजिटिव हो जाती हैं, उनको सक्सेस मिलता है, वो खुश रहते हैं। तो ये नहीं है, मिसिंग एनर्जी है आपकी और ये ज़्यादा टाइम इसके वजह से दूर नहीं रहेंगे। कार्ड शफल करेंगे फिर से एक बार और कुछ कार्ड्स लेंगे। तो जब भी कार्ड शफल करते हैं ना, प्लीज़ अपने पार्टनर का नाम ज़रूर लीजिए और thank you universe ज़रूर कहिएगा और क्लेम भी कीजिए। आप मैसेज मतलब कमेंट भी कर सकते हैं, आप कमेंट भी कर सकते हैं thank you universe. वक्त बदलेगा, बहुत ही ब्यूटीफुल टाइम आ रहा है आपकी ज़िंदगी में, क्योंकि कार्ड से पॉजिटिव आ रहे हैं और पर्सन की इमोशंस को दिखा रहे हैं। जो इमोशंस आप देख नहीं सकते या फील नहीं कर सकते वो यहाँ पर आपको पता चलती है। फाइव ऑफ कप्स, पर्सन को लगता है ना आपके पार्टनर को कि उन्होंने गलती की है आपका साथ छोड़कर, या पर्सन को ये भी लगता है कि सही वक्त पर उन्होंने आपका साथ जैसे कि नहीं छोड़ना था उस वक्त साथ छोड़ा, या हो सकता है कि आपको छोड़कर वो चले गए, आगे बढ़े, लेकिन उन्होंने मुड़कर पीछे नहीं देखा कि आपके ऊपर क्या बीतेगी, आपकी हालत क्या होगी। तो ये रिग्रेटफुल कर रहे हैं कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा। जैसे होता है ना कि मुझे ही फील होता है, मतलब किसी को हम धोखा देते हैं या तकलीफ देते हैं तो खुद को ही अच्छा नहीं लगता है कि यार मैंने गलत किया उसके साथ। तो ऐसी फीलिंग्स है उनकी कि उनको लगता है कि उन्होंने गलत किया आपके साथ या गलत किया इस रिश्ते के साथ। मतलब आप डिजर्व करते थे उनको, उनका साथ, वो भी कहीं ना कहीं आपका साथ डिजर्व भी करते हैं, लेकिन हो सकता है कुछ भी हो सकता है क्योंकि फाइव ऑफ कप्स हैं तो उनके इमोशंस हर्ट हुए होंगे उस वक्त, या साथ छोड़ा आपका, या उन्होंने कुछ कह दिया आपको, इंसल्ट किया या कुछ भी किया जिसके वजह से आप हर्ट हो गए। एक दूसरे को हर्ट सिचुएशन नजर आती है, एक दूसरे को हर्ट किया, दिल दुखाया एक दूसरे का और अलग हो गए, जो कि बुरी बात है। अलग होना है ना तो हंसते हंसते अलग हो जाओ कि ये रिश्ता हमको आगे नहीं बढ़ाना है। Thank you so much for staying with me till now, ऐसा कहकर आप हैप्पी एंडिंग कर सकते हैं। उससे क्या होता है ना, तकलीफ नहीं होगी। लेकिन आप झगड़ा करके जब अलग होते हैं ना किसी से, तो वो बहुत बड़ा तकलीफ या बोझ रहता है आपके ऊपर भी, और जो आपका साथ छोड़ता है वो भी खुश नहीं रह सकता। तो ये मुझे लगता है कि अगर तोड़ना है रिश्ता तो हंसते हंसते एक दूसरे का साथ छोड़ो कि बाबा चलो हम यहाँ पर ख़त्म करते हैं और फ्रेंड्स रह जाते हैं, ये अच्छी बात है। लेकिन किसी को इंसल्ट करके आप किसी को तकलीफ देकर उसको बोलते हैं कि निकल जाओ मेरी ज़िंदगी से, तो क्या होता है, आप अपने आप को तकलीफ दे रहे हैं और उनको भी तकलीफ दे रहे हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। तो कहीं ना कहीं वो रिग्रेट है पर्सन को कि उन्होंने ऐसा कुछ किया है।
फोर ऑफ सोर्ड्स, बहुत ज़्यादा परेशान पर्सन कि जैसे मैंने यहाँ पर कहा ना कि रिग्रेट फील हो रहा है उस पर्सन को, तो रातों की नींद भी नहीं आती है। और ये पर्सन मुझे ऐसा लगता है कि अभी आपको लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस होते हुए नजर आते हैं। आपका साथ नहीं छोड़ना है इस पर्सन को, क्योंकि इनको हर वक्त आपका ख्याल बहुत ज़्यादा सताता है। इनकी गलतियां जो है ना, इनको जीने नहीं देती है। इनकी गलतियां ऐसी है ना कि जहर बन गया इस पर्सन के लिए। मतलब जहां जहां जाते हैं, जो जो काम करते हैं, तो आपकी याद आती ही है इस पर्सन को, चैन से रहने नहीं देती। और ऐसे सिचुएशन में पार्टनर क्या करेंगे कि ज़्यादा टाइम ये यही सोचेंगे कि मुझे नहीं, ऐसी हालत में जीना नहीं है, इससे बेहतर कि मैं बात करूं, सब कुछ सॉर्ट आउट करूं, दोनों मिलकर मतलब एक दूसरे को माफ करें और आगे बढ़े। ये मुझे लगता है रीयूनियन होने के चांसेस यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये डरते हैं पर्सन अभी आपको खोने से डरते हैं, या उनको क्या लगता है कि अगर उन्होंने बहुत ज़्यादा टाइम लगाया तो हो सकता है कि आप हमेशा हमेशा के लिए उनको, जैसे कि उनका टॉपिक ही क्लोज कर देंगे, उनका साथ ही छोड़ देंगे। तो इनको ये भी फील होता है कि कहीं ना कहीं आपको उनकी ज़रूरत है और उनको होना चाहिए आपके साथ। अभी वो फील कर पाते हैं। मतलब अभी तक आपको ही लगता था कि पार्टनर काश मेरे साथ होते तो कितना अच्छा होता, अभी मुझे उनकी ज़रूरत है। या हो सकता है कि आप बीमार हो, हो सकता है कि आपकी तबीयत ठीक नहीं रहती है, या हो सकता है कि आपको जॉब में कुछ प्रॉब्लम्स है, हो सकता है कि आप एक सिंगल वीमेन हो, या फिर आप एक डिवोर्सी हो और आपको किसी के सहारे की ज़रूरत, इस पर्सन ने आपको सहारा दिया होगा और अभी ये पर्सन आपके साथ नहीं है तो आपको बहुत अकेला अकेला फील होता है। भले ये पर्सन आपसे शादी करे ना करे, लेकिन इनका साथ या इनका सहारा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और वो फील कराया था इस पर्सन ने। और अभी भी आप चाहते हैं, बहुत मिसिंग एनर्जी आपकी भी है जो कि इस पर्सन को भी फील होने लगी है कि उनको आना चाहिए आपके पास, और ये रीयूनियन होने के चांसेस को और भी बढ़ाता है। आपके प्यार की जीत होने वाली है, क्योंकि जब आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं ना, तो वो पर्सन को फील आज नहीं तो कल होगा ही होगा, क्योंकि आपने विश्वास रखा है और आपको पता है कि मेरा प्यार सच्चा है, मैंने दिल से उस पर्सन को अपना माना है, तो वो पर्सन आपका साथ कैसे छोड़ सकते हैं? क्योंकि प्यार तो, सच्चा प्यार हमेशा हमेशा जीत जाता है। यहाँ पर भी मुझे ये लगता है कि आपके प्यार की जीत हो रही। ये पर्सन ढूंढते ढूंढते आपको जहां पर भी आप जाओ, हो सकता है कि ये पर्सन ने आपके साथ ब्रेकअप किया या आपके साथ रिश्ता तोड़ा, तो आपको वहां पर रहने का मन नहीं किया, आपने कहीं पर और जगह पर शिफ्ट किया होगा, कहीं और रहने गए होंगे, या वो प्लेस छोड़ा जहां पर आपको पार्टनर की याद बहुत ज्यादा सताती है, वो प्लेस छोड़कर आप कहीं दूसरी जगह पर गए तो वो ढूंढते ढूंढते आएंगे, आपका पता करेंगे जरूर कि आप कहाँ हो, किस सिचुएशन में हो। ये सब कुछ मुझे लगता है ना पर्सन आपकी कोशिश करेंगे, एफर्ट्स डालेंगे, आपको पाने की जिद यहाँ पर है, क्योंकि घोड़े पर सवार है पर्सन, तो आप सोच सकते हैं कि घोड़े की स्पीड कितनी होती है। तो ये जल्दी से आपकी तरफ आना चाहते हैं, क्योंकि ये दोनों कार्ड जो है ना, 8 ऑफ वॉन्ड्स और 6 ऑफ वॉन्ड्स, ये कहते हैं कि एक तो ट्रैवल करके लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है, या फिर झगड़े के बाद या no contact सिचुएशन के बाद या ब्रेकअप के बाद आप दोनों बहुत दूर दूर रहते हो एक दूसरे से, तो एक होते हुए मुझे नजर आते हैं। बहुत ही स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि आपकी प्यार की जीत होगी, क्योंकि पर्सन खुद आपकी तरफ आना चाहते हैं, इस रिश्ते को ठीक करना चाहते हैं, या फिर जो भी सिचुएशन है उसमें वो अपना 100% देना चाहते हैं, कोशिश करना चाहते हैं। उनको पता है कि आपको जैसे कि एक दिलासा देना या फिर आपको अपना बनाना अभी मुश्किल है, क्योंकि उन्होंने आपको ही दूर किया था खुद से। अभी वो फिर वापस चाहते हैं अपनी जिंदगी में, और इतना आसान नहीं होगा। अभी आपको भी डर लगेगा ना उस रिश्ते में जाने के लिए, क्योंकि वो तो आपको अचानक दूर किया आपसे, और आपके ऊपर क्या बीती उसके बारे में कुछ पता नहीं है। और अगर वो वापस आते हैं और फिर बोलेंगे कि चलो फिर से शुरू कर दे, तो इतना आसान नहीं रहेगा। तो वो भी उनको पता है, लेकिन वो ट्राई जरूर करेंगे कि चलो फिर से एक मौका देते हैं हमारे रिलेशनशिप को और आगे जाते हैं। तो यहाँ पर मुझे जो भी प्रोमिसेस किए हैं पर्सन ने, जो वादा किया है, वो निभाते हुए नजर आते हैं। 9 ऑफ पेंटिकल्स एक बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है, और यहाँ पर मुझे लगता है ना कि पर्सन के पास सब कुछ है, और ये पर्सन आपको हर खुशी देना चाहते हैं। 9 ऑफ पेंटिकल्स ऐसा है कि वो भी खुश रहना चाहते हैं और आपको भी खुश रखना चाहते हैं, आपको अपनाना चाहते हैं, आपके साथ जिंदगी गुजारना चाहते हैं। यहाँ पर मुझे लगता है कि पर्सन वेल सेटल्ड हो गए आपसे दूर होने के बाद। हो सकता है कि ये पर्सन ने करियर के ऊपर फोकस किया, अपनी जॉब के ऊपर, अपनी बिजनेस के ऊपर, अच्छे खासे पैसे कमाए, और अभी उनको लगता है कि आपके साथ उनको सेटल हो जाना चाहिए, और उन्होंने वक्त मांगा था, ऐसा भी हो सकता है। ये भी नहीं हो सकता ना सबके लिए कि सबका ब्रेकअप हो चुका है। हो सकता है कि पर्सन ने, पार्टनर ने आपके करियर को अगर चुना था, उनको लगा कि करियर में पहले मैं अच्छी तरह से सेटल हो जाऊं, उसके बाद शादी के बारे में सोचूंगा, सोचूंगी, ऐसा भी हो सकता है। तो ये कहीं ना कहीं होते हुए नजर आता है कि इन्होंने अच्छा खासा जैसे कि फाइनेंशियली सेटल हो गए और उनको अभी लगता है कि अभी वो सही वक्त है जहां पर वो उनको शादी कर लेनी चाहिए। तो मुझे ये फील होता है यहाँ पर कि अभी वो वक्त है जहाँ पर पर्सन वो दूरियां खत्म करके आपको अपना बनाना चाहते हैं हमेशा हमेशा के लिए। शादी यहाँ पर मेन चीज दिखाई देती है, क्योंकि वर्ल्ड का कार्ड शादी को दर्शाता है, टेम्परेंस भी शादी को ही दर्शाता है, 9 ऑफ पेंटिकल्स शादी को दर्शाता है, और 6 ऑफ वॉन्ड्स क्योंकि वीनस का कार्ड है तो शादी को ही दर्शाता है। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है किसी का सपना अगर टूट गया है आपके पार्टनर के साथ, शादी होने वाली थी और बीच सफर में पर्सन अलग हो गए, तो अभी वो सब कुछ ठीक करके शादी करना चाहते हैं, ये मुझे एनर्जी नजर आती है यहाँ पर। या आप ऐसे दलदल में फंस चुके हैं ना, तो पार्टनर को देखा नहीं जाता है। भले आपकी फैमिली वाले कहते हैं कि नहीं हमको मंजूर नहीं है, तो भी ये आपको कहीं ना कहीं लेकर जा सकते हैं और शादी आपके साथ कर सकते हैं। ये मुझे फील होता है। मतलब आपकी खुशी के बारे में अभी ज्यादा सोचने लगे हैं आपके पार्टनर। पहले मुझे लगता है कि ये आपके हाल पर छोड़ दिया था इस पर्सन ने आपको, कि आपकी जिंदगी में जो भी होता है वो ठीक है, आप सॉर्ट आउट करेंगे। लेकिन अभी उनको एक इंसानियत जैसे कि जाग चुकी है, तो उनको ऐसा लगता है ना कि आपका साथ देना चाहिए और आपको खुशी देनी चाहिए, जो कि एक पॉजिटिव साइन मुझे यहाँ पर नजर आती है। ऐसा सोचना एक बहुत ही पॉजिटिव बात है कि आपके पार्टनर आपको लेकर सीरियस हो रहे हैं, आपकी खुशी के बारे में सोच रहे हैं, जो कि एक अच्छा वक्त आपकी जिंदगी में लेकर आएगा। कार्ड शफल करेंगे तब तक पार्टनर को जरूर याद कीजिएगा और उसके बाद हम कुछ लव फीलिंग्स भी देख लेंगे या पर्सन की हिडन फीलिंग्स भी देख लेंगे। angels मुझे प्लीज गाइड करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूअर्स अभी देख रहे हैं इस वीडियो को, उनके पर्सन की और क्या है सोच, current feelings, current emotions. Ten of cups यानी कि कंप्लीशन, जैसे मैंने कहा ना कि वर्ल्ड भी कंप्लीशन को दर्शाता है, और टेन ऑफ कप्स मुझे यहाँ पर ये लगता है कि ट्रैवल करके आपके साथ उनको टाइम स्पेंड करना है, आपके साथ खुशी चाहिए उनको, आपके साथ शादी करनी है, आपके साथ फैमिली बसानी है, या फिर आप अगर आप हस्बैंड वाइफ है तो यहाँ पर मुझे फिर से आप दोनों एक होते हुए नजर आते हैं। हो सकता है बीच में किसी की बुरी नजर की वजह से हस्बैंड वाइफ दोनों अलग अलग हुए थे, तो एक होते हुए नजर आते हैं। दोनों सिंगल हैं और बुरी नजर लगी थी, दोनों में झगड़े होकर अलग अलग हुए थे, तो अभी वो वक्त मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों को करीब लेकर आएगा, एक होते हुए नजर आते हैं और जिंदगी के सफर में आगे बढ़ते हुए नजर आते हैं। दोनों एक दूसरे के सपने पूरा पूरा करना चाहते हैं। मुझे ये रिलेशनशिप में एक खास बात ये नजर आती है ना, जैसे कि आप बहुत सोचते हैं आपके पार्टनर की खुशी के बारे में कि उनको कैसे खुश रखा जाए, उनके लिए क्या क्या किया जाए ताकि वो हैप्पी रहे, स्माइलिंग रहे, आपसे ज्यादा प्यार करे। सेम सिचुएशन आपके पार्टनर की भी नजर आती है कि वो भी आपके लिए मतलब क्या स्पेशल करे, क्या ऐसा करे जिसकी वजह से आप खुश हो जाओ, आपके चेहरे पर स्माइल आ जाए। यही सोचते हैं, एक दूसरे की खुशी के बारे में ज्यादा सोचेंगे, ये मुझे लगता है। Ten of cups, emotions, feelings और लव फीलिंग्स बहुत ज्यादा स्ट्रांग मुझे इस रिश्ते में नजर आती है।
सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, मुझे ये लगता है ना कि पर्सन इस रिश्ते को, इस रिलेशनशिप को अच्छी तरीके से हैंडल नहीं कर सके। जैसे कि लापरवाही होती है ना, वो मुझे यहाँ पर नजर आती है। जैसे कि आप देख सकते हैं सेवन ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पर दो खड़े हैं और इंसान पांच लेकर ही जा रहा है, तो उसको साथ ही उठाना था ना, जिम्मेदारी उसकी है। तो मुझे लगता है कि जिम्मेदारी नहीं उठा रहे थे इस रिश्ते की, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे थे और भाग रहे थे, जिम्मेदारी से भाग रहे थे, इस रिश्ते को संभाल नहीं पा रहे थे, ऐसा मुझे लगता है। या फिर ठीक तरह से मुझे लगता है कि टाइम नहीं दे रहे थे आपको, या आपकी फीलिंग्स को नहीं समझ रहे थे, कदर नहीं कर रहे थे आपकी, कि आप कितना कुछ कर रहे हैं, सेक्रीफाइसेस दे रहे हैं, बहुत कुछ कर रहे हैं, वो नहीं सोच रहे थे। जो आप चाहते थे वो नहीं हो रहा था। इस पर्सन के एक्शन से हो सकता है, या पर्सन ने जो जो डिसीजंस लिए वो बहुत गलत लिए। कहीं ना कहीं आपको तकलीफ हुई है इस पर्सन के हरकत के वजह से। ये मुझे सेवन ऑफ सोर्ड्स में दिखाई देता है, मतलब आपके ऊपर खंजर घुस गए, तकलीफ हो रही थी आपको इस रिश्ते में, या पर्सन के स्वभाव से, पर्सन के एक्शन के वजह से पर्सन आपको टाइम नहीं दे रहे थे। ये कहीं ना कहीं तकलीफ वाली बात ही मुझे यहाँ पर नजर आती है, जो कि बहुत ज्यादा हो चुकी थी। पेज ऑफ कप्स, प्यार कभी खत्म नहीं होगा इस पर्सन का। और बॉटम ऑफ the deck है एट ऑफ सोर्ड्स, यानी कि पर्सन अभी तक अटके हुए थे बंधन में, या फिर क्लैरिटी नहीं दे रहे थे इस रिश्ते के बारे में। इन्होंने अपने हाथ बांध के रखे थे, यानी कि कॉल मैसेजेस ना करना, आंखों के ऊपर पट्टी, यानी उनको नहीं देखना था कि आपके कितने कॉल्स आ गए या कब से आप ट्राई कर रहे हो कॉल करने के लिए, तो ये नहीं देखना चाहते थे। हो सकता था कि थोड़े टाइम के लिए वो आपको अवॉइड कर रहे थे, लेकिन पेज ऑफ कप्स ये है ना कि भले वो कितना भी अवॉइड करे, इनका प्यार कभी खत्म नहीं हुआ। इनका प्यार इनको यही कह रहा था कि तुमको जाना चाहिए, तुमको जाना चाहिए, रिश्ते को ठीक करना चाहिए, ऐसी मुझे फीलिंग्स लगती है। तो ये पेज ऑफ कप्स एक बहुत बहुत ज्यादा पॉजिटिव कार्ड है कि पर्सन को उनका प्यार या आपका प्यार लेकर आएगा इस रिश्ते में वापस। 11 नंबर लकी है, 21 नंबर लकी है, 6 नंबर लकी है, 14 लकी है, 8 नंबर आपके लिए स्ट्रांगली लकी है, 6 नंबर, 10 नंबर और 9 नंबर, ये कुछ बर्थ डेट्स हो सकते हैं, लकी नंबर्स हो सकते हैं, एंजल नंबर्स हो सकते हैं। राशि की बात करते हैं, एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि। उसके बाद जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस यानी कि मिथुन राशि, तुला राशि, कुंभ राशि, कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि और उसके बाद जो राशि है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, मकर राशि, वृषभ राशि और कन्या राशि। ये कुछ राशियां यहाँ पर आई हुई है। नेक्स्ट हम उनकी हिडन फीलिंग्स कुछ देखने की कोशिश करेंगे, कुछ ही लेंगे, 2-3 मैसेजेस और देख लेंगे कि पर्सन क्या कहना चाहते हैं। यहाँ पर ऑलरेडी 2 आ चुके हैं, देखेंगे कि पर्सन क्या कहना चाहते हैं आज आपसे, क्या हम फिर से एक नई शुरुआत कर सकते हैं? मैंने कहा था ना कि फिर से वो नई शुरुआत करना चाहते हैं, एक सेकंड चांस देना चाहते हैं इस रिश्ते को, क्योंकि वो नहीं रह सकते, मतलब बहुत ज़्यादा हैप्पी भी नहीं है, बहुत ज़्यादा जैसे कि कंफर्टेबल भी नहीं है, और आपको भुलाना भी उन्होंने कोशिश की होगी लेकिन नहीं हुआ, तो फिर से शुरुआत करना चाहते हैं। जब से हम एक दूसरे से दूर हुए हैं मुझे कभी किसी चीज़ से खुशी नहीं हुई, यानी कि उनकी खुशी आपके साथ जुड़ी हुई है, तो कैसे खुश रह सकते हैं? आपको इग्नोर किया, ईगो एटीट्यूड, गुस्से में हो सकता है रिश्ता तोड़ा, लेकिन रिश्ता तोड़ने के बाद खुश नहीं रह सके। तो ये मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली उनकी फीलिंग्स नजर आते हैं कि ये पर्सन अभी भी इंटरेस्टेड है और वापस आएंगे। So thank you all of you, thank you angels, thank you universe.